शुक्र का मीन राशि में गोचर फरवरी में होगा, जिसका असर सिंह और कन्या राशि पर कैसा पड़ेगा, यह मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। अगर आपकी सिंह और कन्या राशि है तो आप ये वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखें। शुक्र नौ ग्रहों में एक छोटा सा ग्रह और चमकीला ग्रह माना जाता है और कुंडली में बारह राशियों में दूसरी वृषभ और सातवीं तुला राशि का स्वामी है। शुक्र ग्रह मीन राशि में उच्च के और कन्या राशि में नीच का होते हैं। शुक्र को ज्योतिष में प्यार, मोहब्बत, प्रतिष्ठा, धन और सुंदरता का प्रतीक माना जाता है और जब शुक्र किसी भी राशि में प्रवेश करते हैं तो ये सभी प्रेम, प्रतिष्ठा, धन, सुंदरता के साथ और भी अनेक लाभ उसके साथ उस राशि वाले को मिलते हैं। और अगर शुक्र अपनी उच्च की मीन राशि में जब आ जाते हैं तो प्राय प्राय सभी राशियों को ही शुभ फल प्रदान करते हैं। हालाँकि यहाँ यह बात भी कहना ज़रूरी है कि जिनकी जन्म कुंडली में शुक्र ग्रह मज़बूत, बलवान और शुभ स्थान में और शुभ ग्रहों के साथ बैठते हैं तो उनका जीवन खूब सफल और सुखद बनाते हैं। लेकिन अगर यही शुक्र अगर कमज़ोर हो, नीच के हो, अस्त हो, अशुभ ग्रहों के साथ हो या अशुभ स्थान में बैठे हो तो व्यक्ति का जीवन संघर्षों से भर जाता है। प्रेम, प्यार और अपनत्व को तरस जाता है आदमी। अपने लोग ही मुँह फेर लेते हैं और आर्थिक संकट में व्यक्ति फंस जाता है। आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह अच्छा फल दे रहा है या नहीं? आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह अच्छा फल दे रहा है या नहीं? यह आप या फिर आप जो है धन और जीवन में सुख की कमी अगर महसूस करते हैं या फिर जीवन में पैसा कमाते बहुत है लेकिन बचत नहीं हो रही है और पैसा आने से पहले खर्च का रास्ता खुला रहता है और इधर से पैसा आया और उधर खर्च हो जाता है, ऐसा आपके साथ में अगर हो रहा है तो आप अपने कुंडली किसी भी विशेषज्ञ ज्योतिषी को, विद्वान ज्योतिषी को बताएँ और उनसे उपाय पूछे और करें, इसका लाभ आपको मिलेगा। शुक्र ग्रह के कुंडली में अशुभ होने से, अस्त होने से और अशुभ युति में होने से कैसा प्रभाव जीवन में पड़ता है, यह देखने के लिए आप यहाँ ऊपर जो कॉर्नर में एक लिंक देख रहे हैं, इसको क्लिक करें और देखें कि आपके जीवन में क्या शुक्र जो है ऐसा फल दे रहा है जैसा मैंने इस वीडियो में बताया है। मैं यतिवर्य कुमार विजय, आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। पहले यह मेरा चैनल दैनिक यति राशिफल के नाम से था, अब मैंने इस चैनल का नाम बदलकर यति महाराज कर दिया है। आज मैं आपको इस वीडियो में फरवरी महीने में शुक्र ग्रह के अपनी उच्च की मीन राशि में प्रवेश करने से सिंह और कन्या राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा के बारे में बताऊँगा और उपाय भी बताऊँगा। साथ ही कुंडली में शुक्र ग्रह कमजोर है तो उसे कैसे मजबूत किया जा सकता है यह भी बताऊँगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और मेरा वीडियो भी पहली बार देख रहे हैं तो इसे आप सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर घंटी के बटन को भी दबाएँ।
अब शुक्र ग्रह की मीन राशि में गुरु के साथ में जब युति करेंगे तो यह एक अलौकिक परिणाम देने वाली युति होगी। एक तरफ़ देवगुरु बृहस्पति होंगे तो दूसरी तरफ़ दैत्य गुरु शुक्र होंगे। और दोनों में समानता यह है कि दोनों ग्रह शुभ है, शुभ फल देने वाले ग्रह है। और इनमें से कोई एक ग्रह अगर कुंडली में शुभ या उच्च का हो तो व्यक्ति का जीवन बहुत आसान बना देता है। और अब गुरु शुक्र की युति फरवरी में सभी राशि वालों को अलग अलग प्रकार से प्रभावित करेगी। कुछ राशियों को बहुत अच्छा फल देगी तो किसी को साधारण फल प्रदान करेगी, लेकिन किसी भी राशि को अशुभ या फिर हानि वाला फल प्रदान नहीं करेगी। जिन जातकों को शुक्र की महादशा चल रही है उनके लिए तो शुक्र का मीन राशि में गोचर वरदान साबित होगा। आगे बढ़े, इसके पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि आप मेरे से अगर फ़ोन पर संपर्क करना चाहते हैं तो केवल रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, nine four six two five seven five two nine one. इस नंबर पर केवल रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में फ़ोन करें। बाकी समय मैं व्यस्त रहता हूं, आपसे बातचीत नहीं कर पाऊंगा। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि शुक्र के मीन राशि में उच्च का होकर के गोचर करने से सिंह राशि और कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहले देखते हैं सिंह राशि। सिंह राशि के लिए दसवें क्रम स्थान और तीसरे भाई बहन स्थान का स्वामी है शुक्र, और अब आपके आठवें मृत्यु स्थान में इसका गोचर हो रहा है। यह गोचर आपके लिए अनेक प्रकार के सुख का कारण और दुख का कारण बनेगा। हालांकि शुक्र की सप्तम दृष्टि आपके दूसरे धन और कुटुंब स्थान पर रहने से आपके लिए धन की व्यवस्था में सुधार आएगा और अनेक प्रकार के रास्ते से आपके पास में धन आने के रास्ते भी खोलेगा। साथ ही आपके लिए नया काम आदि शुरू करने का अवसर भी प्रदान करेगा। हालांकि इस गोचर के दौरान आपके खर्चे भी काफ़ी होंगे, लेकिन इन खर्च में कुछ खर्च फालतू के और अनावश्यक भी करने पड़ेंगे। सेहत के प्रति सावधानी रखनी पड़ेगी। शारीरिक अस्वस्थता महसूस आप कर सकते हैं। साथ ही इस गोचर के दौरान आपका चलता हुआ व्यापार आपके लिए चिंता का कारण बन सकता है। कुछ मंदी का दौर भी आपको देखना पड़ेगा। कई सौदे होते होते रुक सकते हैं या पुराने सौदे भी समस्या दे सकते हैं। इस गोचर के दौरान नया व्यापार शुरू करने से पहले किसी विद्वान ज्योतिषी की सलाह अवश्य लें। परिवार में माहौल ठीक रहेगा। जीवन साथी के साथ भले ही मतभेद हो, लेकिन थोड़े समय के बाद में सब सही हो जाएगा। संतान पक्ष ठीक रहेगा। शिक्षा में मेहनत से सफलता मिलेगी। अपने मन में बेमतलब की चिंताओं को न आने दे। वाहन आदि संभाल कर चलाएं और अपने निजी आसान जो काम है वह पहले करें। दोस्तों का साथ कभी मिलेगा, कभी नहीं भी मिलेगा। कुल मिलाकर यह शुक्र का जो गोचर है सिंह राशि वालों के लिए साधारण और मिले जुले फल प्रदान करने वाला होगा। अब मैं सिंह राशि वालों के लिए उपाय बता देता हूं कि आप शुक्रवार को सवा पाँच मुट्ठी चावल और ग्यारह बादाम किसी भी मंदिर में जाकर चढ़ाए तो इससे आपको शुक्र का शुभ फल मिलेगा।
अब मैं आपको शुक्र के मजबूत करने के दो चार उपाय बताता हूँ, आप बहुत ध्यान से देखें। पहला उपाय है कि शुक्रवार को आप अपने घर को साफ सुथरा रखें, स्नान आदि के बाद में साफ सुथरे वस्त्र पहने, सुगंधी का प्रयोग करें, इत्र आदि किसी को भी दान दे या उपहार आदि में भी दे सकते हैं। दूसरा है, प्रत्येक शुक्रवार को दूध, चावल, शक्कर और सूखे मेवे से बनी खीर का भोग लक्ष्मी माता को लगाए और छोटी कन्याओं को प्रसाद के रूप में खिलाए। तीसरा है, शुक्रवार के दिन चांदी का छल्ला धारण कर सकते हैं। और चौथा है, शुक्र मजबूत करने के लिए आप मधुर संगीत सुन सकते हैं। अब देखते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए दूसरे धन और कुटुंब स्थान का स्वामी है और नौवें भाग्य स्थान का स्वामी है और अब आपके सप्तम जीवन साथी स्थान में इसका गोचर हो रहा है। यह शुक्र का गोचर आपके लिए बेहद भाग्यशाली फल प्रदान करने वाला होगा। आपके काम अब आगे से आगे बनते चले जाएंगे। नया काम करने की सोच रहे हैं तो आप अब नया काम भी शुरू कर सकते हैं। अगर बेरोजगार है तो आप थोड़ा सा प्रयास करें, आपको अच्छा जॉब या रोजगार का साधन मिल जाएगा। अभी तक आप हमेशा रक्षात्मक तरीके से काम करना पसंद करते थे, लेकिन अब आप मौके का फायदा उठाने के लिए तैयार रहें, खूब अवसर मिलेंगे। आपके, आपका जो दिन दशा है वह अब परिवर्तन होगा, जो आपके लिए अच्छा होगा। आय में वृद्धि होगी, व्यापार में तेजी से लाभ मिलेगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। जीवन साथी स्थान में उच्च के शुक्र का गोचर आपके लिए वैवाहिक जीवन के लिए संजीवनी का काम करेंगे। टूटे रिश्तों को फिर से प्रेम में आप बदल सकते हैं और दाम्पत्य जीवन में अब आपके सुख शांति प्रेम में वृद्धि होगी। आपका जीवन साथी के साथ में आपसी विश्वास और समझ बढ़ेगी। अगर आप अविवाहित है और काफ़ी समय से रिश्ता न आने से परेशान थे तो अब आप फिर प्रयास करें, जल्दी आपको कोई अच्छा रिश्ता मिल जाएगा। इस गोचर के दौरान उच्च का शुक्र आपके लग्न स्थान को भी देखेगा, हालांकि नीच की दृष्टि से देखेगा, फिर भी मान सम्मान में आपके वृद्धि होगी। किसी खास प्रयोजन को पूरा करने के लिए थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन वो पूरा हो सकता है। संतान पक्ष आपका मजबूत रहेगा। आकस्मिक धन की प्राप्ति के योग है और साझेदारी के व्यापार में भी जैसा सोचते हैं वैसा लाभ मिलेगा और कुल मिलाकर आपके लिए यह गोचर जो है अति शुभ फल प्रदान करने वाला रहेगा। मैं कन्या राशि वालों के लिए उपाय बता देता हूँ। कन्या राशि वाले शुक्रवार को लक्ष्मी पूजन के बाद में श्री सूक्त का पाठ पढ़ें और श्री लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें। माँ लक्ष्मी जी की आरती अवश्य करें शुक्रवार के दिन। अब मैं कुछ और उपाय जो है शुक्र को आ, मजबूत करने के लिए बता रहा हूं, आप ध्यान से देखें। पहला है, आप हमेशा यानी कि रोजाना श्री सूक्त का पाठ और लक्ष्मी सूक्त का पाठ नियमित करना शुरू कर दें। एक बार, दो बार, तीन बार, जितना आपको समय मिलता है उतनी बार करें। दूसरा है, आपको हमेशा खुशबूदार इत्र या अन्य पदार्थ का इस्तेमाल करते रहना चाहिए, यानी सेंट फुलेल आप हमेशा घर से बाहर जाओ, घर में रहो तो रुई पर थोड़ा लगा के कान के अंदर यहाँ लगा सकते हो, अपने वस्त्रों पर लगा सकते हो, या किसी भी प्रकार से आपको इत्र का, खुशबू का प्रयोग करना है। तीसरा है, शुक्र को अगर आप मजबूत करना चाहते हैं तो अपना काम जो है खुद करें, किसी के भरोसे ना छोड़ें, और कोई भी काम शुरुआत करे तो शुक्रवार से करें। चौथा है, शुक्र का जो मंत्र है उसके जाप आप नियमित करें। मंत्र बहुत अच्छा है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ओम सुम शुक्राय नमः। साथ ही खुशबूदार अगरबत्ती जलाकर घर को शुद्ध और पवित्र वातावरण से आलोकित करते रखें, करके रखें और फिर मंत्रों का जाप करें। शुक्र आपका इससे बलवान होगा। यह था आज के वीडियो में शुक्र के मीन राशि में उच्च का होकर के गोचर करने से सिंह और कन्या राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा की जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। अगले वीडियो में मैं आपको दूसरी जो बाकी बची हुई राशियां हैं उसके ऊपर शुक्र के मीन राशि में उच्च का होकर के गोचर करने से क्या प्रभाव पड़ेगा की जानकारी दूंगा। तब तक जय जिनेंद्र।